इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं मेट्रो अलमीरा, मजबूत, खूबसूरत और भरोसेमंद अलमीरा।
इसका दुख है कि नहीं?
सब किसी को नहीं मिला, चेहरे पर तो दुख नहीं नजर आ रहा है।
मतलब आप चाहते हैं हम दुखी रहें?
नहीं, आप बता दीजिए।
अब मुझे लग रहा है <laughs> मुझे लगता है दयाशंकर जी के विषय में आप उनसे पूछेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
दयाशंकर जी को नहीं मिला।
lucknow में जिसके पास गॉड फादर था उसने अपनी सीट बदलवा ली, आपके पास कोई गॉड फादर नहीं था, इसका नुकसान हुआ है क्या?
बलिया से उनके टिकट मिलने के आसार हैं।
हम सबके देखिए गॉड फादर हो जो भी बोले, मेरे जो इंस्पिरेशन है माननीय प्रधानमंत्री जी हैं, और मैंने हर मंच पे बोला है और आज मैं फिर आप सबके चैनल के माध्यम से बोलती हूँ कि मुझे गर्व है कि मैं आज उस देश में हूँ जिस देश के प्रधानमंत्री माननीय modi जी हैं, जिन्होंने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जैसे अभियान को चलाया। आप देख सकते हैं कि जब माननीय प्रधानमंत्री जी की सरकार बनी 2014 में, उस समय सेक्स रेशियो में कितना डिफरेंस था। आज हमारी बेटियां बेटों के कंपैरिजन में ज़्यादा पैदा हो रही हैं, 1000 से ऊपर हो गई हैं। तो कहीं ना कहीं माननीय प्रधानमंत्री जी का जो विज़न है, आधी आबादी को लेकर जो विज़न है, इस देश को लेकर, इस देश के युवा को लेकर, इस देश के किसानों को लेकर, उसके लिए उनका जो भी निर्णय होता है वो एकदम सही होता है।
तो फिर सरोजनी नगर में फिर क्यों काट दिया गया जब आप बोल रही हैं बेटियों के लिए?
आप लोग सुनना क्या चाहते हैं ये बता दीजिए।
5 साल पहले आप महिला सशक्तिकरण की पोस्टर गर्ल थी, सबसे आपको अगर होती तो टिकट कैसे कट जाता?
आज नहीं हूँ। क्या टिकट ही एक ऐसी चीज है जिससे कि महिला सशक्तिकरण को हम चरितार्थ कर सकते हैं। जब मैं भारतीय जनता पार्टी में 2016 में जब दोबारा से मैं एक्टिव पॉलिटिक्स में आई तो मैं उस समय भारतीय जनता पार्टी की विधायक या मंत्री नहीं थी, उस समय महिला मोर्चा की मैं प्रदेश अध्यक्ष थी। ऐसा कोई क्राइटेरिया नहीं है कि महिला सशक्तिकरण में उसी महिला को हम सशक्त मानेंगे जो मंत्री होगी या जो विधायक होगी।
आपको क्या लगता है
लेकिन आप एक चेहरा बन गई थी महिला सशक्तिकरण का,
होगा आपका कोई तो आपके मन में ख्याल आया होगा।
पार्टी ने जरूर कुछ अच्छा सोच रखा है, लग रहा है कि मुझे महिलाओं के लिए, मैंने कहा मैं आधी आबादी का प्रतिनिधित्व करती हूँ और करती रहूँगी। ऐसा नहीं है। हमेशा हर एक व्यक्ति को, जब मैं देखिए मैं जब विधायक बनी और उत्तर प्रदेश सरकार में मैं मंत्री बनी तो मैं जानती थी कि मैं अब महिला मोर्चा की अध्यक्ष नहीं रहूँगी। ऐसा ज़रूरी तो है नहीं कि हर जगह स्वाति सिंह कैप्चर किए रहे और दूसरे को मौका ना मिले।
2016 में जब आप आई थी तो उसी समय नारा दिया गया था कि बेटी के सम्मान में भाजपा मैदान में, और ऐसे में एक मंत्री का टिकट कट जाना, वो भी एक एक्टिव मिनिस्टर का टिकट कट जाना।
मुझे क्या पार्टी से निकाल दिया गया है?
नहीं, आप बताइए ना। आप
मुझे क्या पार्टी से निकाला गया है? मैं इस पार्टी का हिस्सा थी, हूँ और आजीवन रहूंगी, और इस पार्टी में वही सम्मान मेरा बना रहेगा।
अच्छा मैडम, फिर ये आप कहना चाह रही हैं कि आप टिकट नहीं मांग रही थी?
अच्छा, आपको लगता है कि पार्टी ने आपका टिकट काट के राजेश्वर सिंह को दिया तो आपसे ज्यादा बेहतर उनको उम्मीदवार लगे आपका कहीं उनको?
पार्टी के निर्णय पे मुझे लगता है किसी भी कार्यकर्ता को सवाल नहीं खड़े करने चाहिए। जो निर्णय जब मैं सरोजनी नगर में मुझे टिकट मिला था तब भी तो किसी का काट के मिला था, तो ये कोई प्रश्न नहीं है।
दयाशंकर जी ने ये बात कही कि अगर आपको टिकट मिलता तो आपके लिए कैंपेन वहां से करते। उनकी भी उम्मीद है कि वो बलिया से उनको टिकट मिलना है। क्या अगर मिलेगा बलिया से टिकट तो
तो आप उनके लिए कैंपेन करेंगे?
मैं <laughs> आप लोग ऐसा क्यों चाहते हैं कि कोई अगर अगला व्यक्ति कुछ बोल रहा है तो उस पर मैं बोलूं?
आप जाएंगे कैंपेन करने? क्योंकि उन्होंने कहा कि वो कैंपेन करते हैं आपके लिए, पिछली बार वो 35,000 से जिताए थे।
मेरे अपने जो विचार हैं मैंने आपको बता दिया है।
नहीं, उन्होंने आपके कॉन्टेक्स्ट में कहा कि वो आपकी मदद के लिए
नहीं, अगर वो लड़ेंगे
पार्टी का मैं पार्टी की कार्यकर्ता हूँ, भारतीय जनता पार्टी की कार्यकर्ता हूँ, और पार्टी का जो निर्देश होगा, पार्टी का जो आदेश होगा, स्वाति सिंह वो करेंगी।
करते हैं यहाँ पर।
एक कार्यकर्ता के नाते करेंगी। आधी आबादी का एक प्रतिनिधित्व चूंकि मैं कर रही हूँ तो उस नाते मैं करूँगी।
स्वाति जी, जो मेहनत 2016 में अपने लिए की थी 17 में आने के लिए, क्या उतनी मेहनत अब सरोजनी नगर में करेंगे अगले प्रत्याशी के लिए?
स्वाति जी, आपने 5 साल निकाले।
मैंने 2016 में भी हम सब पार्टी के कार्यकर्ताओं ने मेहनत किया था, 2017 में भी किए, 18 में भी किए, 19 में भी किए, 20, 21, 22 और निरंतर करते रहेंगे जब तक इस देश में हर एक व्यक्ति सशक्त ना हो जाए।
स्वाति जी, आप 5 साल मिनिस्टर रहे, आप अपने काम से सेटिस्फाइड थे?
बिल्कुल सेटिस्फाइड हूँ,
मंत्रालय और विधायक
बिल्कुल सेटिस्फाइड हूँ। आप मेरा मंत्रालय का भी मूल्यांकन कर सकते हैं, आप मेरे क्षेत्र का भी मूल्यांकन कर सकते हैं।
कुछ ऐसा था जो बच गया था, अगर इस बार बनती तो करती।
मैं आत्मसंतुष्टि है, और सबसे बड़ी बात आत्मसंतुष्टि इसलिए भी है कि जब लोग मतलब इतना प्यार करते हैं, इतना प्यार करते हैं, तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं ये बहुत बड़ी उपलब्धि है मेरे लिए। एक भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता होने के नाते ये बहुत बड़ी उपलब्धि है, और कहीं ना कहीं इसमें माननीय प्रधानमंत्री जी, हमारे शीर्ष नेतृत्व माननीय गृह मंत्री जी का बहुत जो उनकी छवि है, कहीं ना कहीं उनकी छवि की वजह से आज मुझे मेरे क्षेत्र के लोग इतना प्यार करते हैं।
बहुत कम हम विधायकों को देखते हैं कि इतना ज्यादा क्षेत्र में जाते हैं जितना हमने आपको देखा, खासकर लोकल उसमें। लेकिन बावजूद इसके जब आपका टिकट कटा तो हम लोग तो शौक थे, मतलब हमें लोगों को उम्मीद नहीं थी। तो ऑब्वियसली बीइंग अ विधायक, आप बीइंग मतलब वहाँ का प्रतिनिधित्व करते थे, तो कुछ तो आपको भी लगा होगा कि भाई रहता तो अच्छा था।
नहीं, मुझे नहीं लगा। इसलिए नहीं लगा क्योंकि मुझे 2017 में नहीं पता था कि मुझे सरोजनी नगर विधानसभा से टिकट मिल जाएगा और मैं जीत जाऊंगी और मैं मंत्री हो जाऊंगी। देखिए, पार्टी का निर्णय जो होता है वो एज अ होल होता है। हमारे यहाँ कोई एक व्यक्ति विशेष नहीं निर्णय लेता है, पूरी एक टीम होती है, पूरा एक ग्रुप है जो निर्णय लेता है, और उस निर्णय में इस देश का, प्रदेश का, पार्टी का कहीं ना कहीं हित निहित है।
अच्छा, दयाशंकर जी भी उसी सीट से क्लेम कर रहे थे, मीडिया में बना
अब जो कैंडिडेट आए हैं आप उनका
दयाशंकर जी, आप सुनना क्या चाहते हैं भाई?
हुआ था। नहीं तो आपने कभी इस पे कोई रिएक्शन क्यों नहीं दिया? आपने कभी किसी से बात की कि उनको नहीं मान?
मसाला चाहिए था क्या आप लोगों को, जो मैंने दिया नहीं तो आप लोग फेल हो गए।
राजेश्वर जी का आप समर्थन करेंगे? अब आए हैं पार्टी।
मैं भारतीय जनता पार्टी का हर जगह समर्थन करूंगी। राजेश्वर जी भी भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट हैं। मैं हर उस व्यक्ति का समर्थन करूंगी जिसको मेरी पार्टी ने खड़ा किया है।
टिकट कटने से पहले क्या कोई बातचीत हुई, बताया था किसी ने आपको कि टिकट इस बार आप नहीं लड़ रही हैं, कि पार्टी के किसी नेता ने कुछ कोई बात हुई थी किसी से आपकी, कि ये अब अचानक से हो गया ये?
चाहते क्या हैं आप?
ये बड़ा शॉकिंग है,
क्या क्या निकलवाना चाहते
महिला
बड़ा शॉकिंग है
हैं?
सशक्तिकरण की बात मैम आपने की है, अपर्णा यादव, अदिति सिंह, कई लोग अभी bjp में शामिल हुए हैं।
ना आपका टिकट कट गया आपको।
टिकट आपका कटा, अभी तक उनको लेकर भी कोई फिलहाल अदिति सिंह के अलावा किसी को लेकर कोई बात नहीं कही गई है। कैसे काम करेंगे उनके साथ मिलकर, महिलाओं के बीच कैसे जाएंगी क्या?
आप भी एक महिला हैं। हम महिलाओं के लिए कहा जाता है कि महिला ही महिला की दुश्मन होती है। आप ऐसा मानती हैं? बताइए, मानती हैं?
बिल्कुल नहीं।
जब नहीं मानती हैं तो साथ में काम करने में, और ऐसा नहीं है कि सिर्फ अदिति और अपर्णा ही, पूरे भारतीय जनता पार्टी में एक बहुत महिलाएं हैं, हम सबके साथ काम करते हैं और बहुत अच्छी बात है। और मुझे, मैंने कहा ना, मुझे गर्व होता है कि हमारी पार्टी ऐसी पार्टी है जब बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का हम नारा लेके चलते हैं, जब बेटी के सम्मान में भाजपा मैदान में जब हम कहते हैं, आज उसी का नतीजा है कि दूसरी दूसरी पार्टियों से भी लोग जो महिलाएं हैं वो हमारी पार्टी में आ रही हैं। बहुत सम्मान है उनका और आजीवन उनका सम्मान रहेगा इस पार्टी में।
स्वाति जी का आखिरी सवाल ले लीजिए। आप बोल रहे हैं एज ए विधायक आपने बहुत अच्छा काम किया, मूल्यांकन उसका अच्छा होना चाहिए। एज ए मंत्री, हाँ नहीं, मंत्री के तौर पर आपने अच्छा काम किया, कार्यकर्ता के तौर पर अच्छा काम किया, तो फिर ये मतलब क्यों आपका टिकट क्यों कटा?
अच्छा होना चाहिए नहीं, हमने कहा आप कर लीजिए मूल्यांकन।
आप वजह बता दीजिए, क्या
ये एक वजह बता दीजिए मैम।
मैं
आपको क्या लगता है,
आपने तो सोचा
मतलब
आपका अपना असेसमेंट क्या है?
होगा कि कहाँ पर चूक हो गई जिसकी वजह से पार्टी ने आपका टिकट काट दिया।
जी।
बिल्कुल नहीं, अभी रात में डिसीजन आया है, मैं सुबह, ऐसा तो है नहीं कि रात भर में सोच करके और एकदम, अगर मैं देखिए दुखी होती तो कहीं ना कहीं मेरे चेहरे पर वो चीज़ें, उसका इम्प्रेशन आता। मैं बिल्कुल दुखी नहीं हूँ। मैं पार्टी का जो भी डिसीज़न है मैं उसका समर्थन करती हूँ और मुझे ये भी विश्वास है कि पार्टी भविष्य में भी मुझे जो भी जिम्मेदारी देगी उसका मैं बहुत ही निष्ठा के साथ और बहुत ही ईमानदारी से मैं उसका निर्वहन भी करूँगी।
आप तैयार थी ऐसे फैसले को, मतलब
कोई एश्योरेंस भारतीय जनता पार्टी की तरफ से आपको दिया गया है कि आपको इस बार चुनाव नहीं लड़ा रहे हैं, कोई दूसरी भूमिका या आगे आपको किसी और तरह से एडजस्ट किया जाएगा, कुछ इस तरह का आश्वासन?
आपको पता है ये दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है। अगर आप सदस्यों की संख्या देखेंगे तो ये दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है और इस पार्टी में जो भी लोग काम करते हैं, जो भी कार्यकर्ता भारतीय जनता पार्टी का है और इस पार्टी का हिस्सा है, वो अपने नेतृत्व से प्रश्न नहीं करता है और नेतृत्व को पता है कि हमें किसे किस समय क्या जिम्मेदारी देनी है, उसको पता है।
देश दुनिया की ताजा तरीन खबरों से रूबरू होने के लिए सब्सक्राइब कीजिए आपका अपना चैनल NTTV Bharat.